Hello friends, I am professor Rakesh Aswani. Study tips channel में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज जो मैं टॉपिक कवर करने जा रहा हूं उसका नाम है Retail trade. ये टॉपिक आज मैं आपको एकदम ही सिंपल शब्दों में बताने जा रहा हूं। Retail trade क्या होता है, features of retailer, services of retailer to wholesaler, services of retailer to consumers. वैसे तो ये इतने सारे टॉपिक्स हैं, आज एक ही वीडियो में 10 से 12 मिनट में मैं आपके लिए चीजें कवर करने जा रहा हूं। एग्जाम में ना इसको पार्ट्स में पूछा जाता है, तो आप सभी से रिक्वेस्ट है इस वीडियो को शुरुआत से लेकर अंत तक अगर आप देखते हो तो आपका ये टॉपिक Retail trade बहुत अच्छे से तैयार हो जाएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। सबसे पहले देखेंगे what is retail trade. Retail trade क्या होता है? When goods are sold relatively in a small quantity to ultimate consumers. यानी स्मॉल क्वांटिटी में जब माल बेचा जाता है किसको? अल्टीमेट यानी फाइनल कंज्यूमर को। उसको माल कोई भी बेच सकता है, चाहे वो wholesaler हो, चाहे कोई डिस्ट्रीब्यूटर हो, चाहे कोई डीलर हो, तो उसको हमने नाम दिया Retail trade. यानी Retail trade में goods are sold in small quantity. The person who is engage in retail trade is known as retailer. जो बंदा रिटेल की Trade में इन्वॉल्व है, एंगेज है, उसको नाम दे दिया retailer. Retailer are doing business at the local level, यानी ये बंदा लोकल एरिया कवर करता है, आजू बाजू के लोग ही इसकी दुकान पे शॉपिंग करने के लिए आते हैं। Retailer provides goods directly to ultimate consumers at reasonable price. Retailer आपको वाजिब दाम पे गुड्स सप्लाई करने की पूरी पूरी कोशिश करता है ताकि आप बार बार खुद भी आते रहें और दूसरों को भी लाते रहें। Let us see the definition of retail trade. दो डेफिनेशन आपके सामने स्क्रीन पर है। पहला definition according to Oxford dictionary, retail is sale of goods to the public in relatively small quantity for use और consumption rather than for resale. Simple सा डेफिनेशन है। रिटेल क्या है? Sale of goods to public. Public को माल बेचा जा रहा है स्मॉल क्वांटिटी में, या तो वो लोग उन गुड्स को यूज करेंगे यानी कंज्यूम करेंगे, ना ही इसको रीसेल के लिए बेचा जा रहा है। तो सिंपल सा डेफिनेशन है। According to William Stanton, William Stanton क्या कहते हैं? Retail trade includes all activities directly related to sale of goods and services to ultimate consumers for personal and non business use. यानी यहाँ पे माल बेचा जा रहा है किसको? अल्टीमेट यानी फाइनल कंज्यूमर को, जो यूजर ऑफ द प्रोडक्ट है, for their personal use and not for business use. दोनों में से आपको जो भी डेफिनेशन आसान लगे आप एग्जाम में लिख सकते हैं। Let us see the features of retailer. Point number 1, retailer is the link between dash and dash. ये एक मार्क का ब्लैंक भी है। जहां भी मैंने येलो कलर का हाईलाइट आपको करके बताया, आपको ये याद करने का तरीका है। यानी पॉइंट नंबर 1 आप कैसे याद रखेंगे, लिंक बिटवीन। तो retailer is the link between dash and dash. दो लोगों के बीच में लिंक है, एक से वो माल खरीदता है, दूसरे को वो माल बेचता है। तो retailer माल कहाँ से खरीदता है, wholesaler से खरीदता है, और किसको बेचता है, कंज्यूमर को बेचता है। तो wholesaler is the link between wholesaler and consumer. ये wholesaler से माल खरीदता है in a small quantity and consumer को सप्लाई करता है as per their requirements. Point number 2 is local market. Retailer operates in a local market, यानी ही covers a local area, nearby area. आजू बाजू के लोग ही इनकी दुकान पे शॉपिंग करने आते हैं। जैसे आपके घर के आजू बाजू में दुकान है, जो भी दुकान है आप वहां से शॉपिंग करते होंगे। Next point is wide variety. Point number 3 is wide variety. Retailer deals in wide variety of goods in small quantity. Point number 4 is investment. तो फ्रेंड्स, रिटेल का बिजनेस करना है तो यहाँ पे इन्वेस्टमेंट रिक्वायरमेंट इज लिमिटेड। आपको लिमिटेड इन्वेस्टमेंट की जरूरत है। छोटे से इन्वेस्टमेंट से भी आप अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। And last point is less risk. Retail के बिजनेस में रिस्क कम होता है एज कंपेयर टू wholesaler. तो less risk and low amount of profit as compare to wholesaler. Risk कम है, प्रॉफिट भी कम है एज कंपेयर टू wholesaler. तो friends, these were the features of retailer, या फिर आप कह सकते हैं features of retail trade. चलिए आगे बढ़ते हैं। Let us see the services of retailer to wholesaler and consumers. एक एक करके हम देखेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसको सब्सक्राइब करें ताकि फ्यूचर वीडियोस का आपको नोटिफिकेशन मिल सके। चलिए देखते हैं services of retailer to wholesaler. Point number 1 मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। Wholesaler और retailer की बात करें तो retailer जो है कनेक्टिंग लिंक का काम करता है। वो wholesaler से माल खरीदता है और फाइनल कंज्यूमर को माल बेचता है। तो wholesaler और कंज्यूमर के बीच में कनेक्टिंग लिंक का काम करता है कौन? Retailer. तो retailer act as a connecting link between wholesaler and ultimate consumer. Point number 2 is helps to distribute. Retailer distribution में हेल्प करता है wholesaler को। एक एक ग्राहक के साथ मगजमारी कौन करता है? Retailer. Wholesaler को ये सब देखने की जरूरत नहीं है। आप भी जब रिटेल की दुकान पे शॉपिंग करने जाते हो तो आप कितना डिमांड करते हो, ये दिखाना, वो दिखाना, ऐसा वाला बताना, वैसा वाला बताना, ये कलर दिखाना, ये साइज बताना, ये बराबर नहीं है, ये दूसरा पीस दो, ये सारी मगजमारी, डिस्ट्रीब्यूशन की सारी जवाबदारी कंज्यूमर तक गुड्स पहुंचाने की जवाबदारी किसने ली है? Retailer ने। Wholesaler को ये सब देखने की जरूरत नहीं है। Next point is marketing. Point number 3 is marketing. वैसे तो मार्केटिंग यानी एडवर्टाइजमेंट, सेल्समैनशिप wholesaler और मैन्युफैक्चरर करते हैं। अगर ये नहीं करते तो retailer करता है ताकि उसको माल बेचने में आसानी हो। Next point is provides information. Retailer के साथ जब भी आप बातचीत करते हैं, आप कुछ भी शिकायत करते हैं, अपने नखरे बताते हैं, तो retailer ये सारी इंफॉर्मेशन wholesaler को बताता है, कस्टमर क्या ले रहा है, क्या नहीं ले रहा है, क्या शिकायत कर रहा है, और wholesaler यही इंफॉर्मेशन मैन्युफैक्चरर को पास ऑन करता है ताकि मैन्युफैक्चरर अकॉर्डिंगली अपने प्रोडक्ट प्राइसिंग पॉलिसी में एक्सेट्रा चेंजेस कर सके, क्योंकि मार्केट में बने रहना है तो हमें कस्टमर को सेटिस्फाई करना बहुत ज़रूरी है। तो ये था provides information. Next point is attract consumers. Yes, retailer consumer को अट्रैक्ट करने की पूरी पूरी कोशिश करता है ताकि आप खुद भी आएं और दूसरों को भी लाएं। आप बार बार आते रहेंगे तो इससे बिजनेस का लेवल बढ़ेगा। अब retailer ज़्यादा consumers को अट्रैक्ट करेगा तो उसका सेल बढ़ेगा, उसका सेल बढ़ेगा तो wholesaler का भी सेल बढ़ेगा। And the last point is create demand. Yes, retailer goods की डिमांड क्रिएट करता है। कैसे डिमांड क्रिएट करता है? कई बार आप दुकान से एक प्रोडक्ट लेने जाते हो और दुकानदार आपसे इस तरह से बात करता है, इस तरह से प्रोडक्ट दिखाता है कि आप एक के जगह चार प्रोडक्ट लेके आते हो। तो ये कोशिश करता है कि डिमांड ज़्यादा से ज़्यादा क्रिएट करे, यानी ज़्यादा से ज़्यादा माल बेचे, इससे उसको भी फायदा होगा प्लस wholesaler को भी बेनिफिट होगा। तो these were the services of retailer to wholesaler. चलिए नेक्स्ट देखते हैं अभी services to consumer. Services to consumer की बात करें फ्रेंड्स तो point number one is regular supply of goods. Point number one is regular supply of goods की हम बात कर रहे हैं। अभी आप कंज्यूमर हो तो आपको ज़्यादा घर में स्टॉक की जरूरत रखने की ज़रूरत नहीं है। आपको जब जितना क्वांटिटी चाहिए आपको आसानी से आजू बाजू की दुकान से माल मिल जाएगी। तो ये बंदा रेगुलरली आपको माल सप्लाई करते रहता है ताकि आप अपने घर में ज़्यादा स्टॉक ना रखें। Point number two, local convenience, यानी ये बंदा लोकल एरिया कवर करता है, आपके घर के नज़दीक में अपनी दुकान लगाता है ताकि कुछ ही मिनटों में आपको वो सर्विस मिल सके। पॉइंट नंबर थ्री, ये आपको प्रोवाइड करता है होम डिलीवरी। कुछ दुकानदार आपको फ्री होम डिलीवरी प्रोवाइड करते हैं, कुछ दुकानदार आपको पेड होम डिलीवरी प्रोवाइड करते हैं, यानी होम डिलीवरी करते समय कुछ चार्जेस लेते हैं और चार्जेस बहुत ही रीजनेबल होते हैं, यानी आपको मजदूरी करने की जरूरत नहीं है, चीज़ें आपके घर तक पहुंच जाएंगी। Next point is variety of goods. Yes, retailer अपनी दुकान में ज़्यादा से ज़्यादा वैरायटी रखने की कोशिश करता है ताकि वो हर तरह के कंज्यूमर के वांट्स को सेटिस्फाई कर सके। Next point is credit facility. कई सारे retailers अपने रेगुलर कस्टमर्स को उधार देते हैं, क्रेडिट फैसिलिटी प्रोवाइड करते हैं। कई बार बच्चे भी शॉपिंग करने जाते हैं, लिख देना खाते में लिख देना, पप्पा बाद में पेमेंट करेंगे, तो ऐसा होता है। तो मंथ एंड होने के बाद नेक्स्ट मंथ में पेमेंट करेंगे, तो ये उधार प्रोवाइड करता है कौन किसको, retailer कंज्यूमर को। तो ये भी एक सहूलियत मिलती है कि अगर जेब में पैसा नहीं भी है तो भी आप यहाँ से शॉपिंग कर सकते हैं।
Next point is after sale service. अब क्या होता है, खास करके जब आप कंज्यूमर ड्यूरेबल्स यानी कॉस्टली गुड्स खरीदते हो जैसे टेलीविजन, वॉशिंग मशीन एक्सेट्रा, महंगे प्रोडक्ट में जहाँ आफ्टर सेल सर्विस यानी प्रोडक्ट बेचने के बाद अगर कुछ प्रॉब्लम आती है तो दुकानदार आपको सर्विस देने की पूरी पूरी कोशिश करता है। फॉर एग्जाम्पल, आपने एलईडी बल्ब खरीदा और बल्ब में आपको एक साल का या दो साल का वारंटी मिला, वॉट एवर में भी पीरियड, और वारंटी पीरियड में बल्ब आपका खराब हो गया है तो ये बंदा आपको फटाफट से बल्ब रिप्लेस करके देने की कोशिश करेगा। तो इस तरह से वो अपने कस्टमर्स को आफ्टर सेल सर्विस भी देते हैं ताकि कस्टमर बार-बार खुद भी आता रहे और बाकी लोगों को भी लाता रहे। Friends, these were the services of retailer to consumers. उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा रहेगा, तो इसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you all for your love and support.